यहाँ पे टाइम एंड वर्क का ये टाइम एंड वर्क का यह क्वेश्चन है। हम देखेंगे कि इस क्वेश्चन को विभिन्न मेथड से कैसे हम सॉल्व कर सकते हैं। तो क्वेश्चन है क्या कि A does two by five of work in nine days, B joined him and they together completed the remaining work in six days. B alone can finish the whole work in how many days? Means A जो है नौ दिन तक काम करता है तो वो कितना काम कर पाता है? दो बाई पाँच। तब क्या करता है कि बी उसको उस काम को ज्वाइन करता है और जो रिमेनिंग वर्क रहता है वो छः दिन में कंप्लीट हो जाता है। तो बी जो है उस काम को कितना दिनों में पूरा करेगा? किस काम को? पूरे काम को। तो क्या हम ये देख रहे हैं कि ए जो है दो बाई फिफ्थ पार्ट जो है वर्क का कितना दिन में कर रहा है? नाइन डेज में, है ना? कितना दिन में कर रहा है? नाइन डेज में। तो अगर ये वन डे का इसका काम निकालते तो कितना होता? तो होता क्या है? दो by five into one by nine, इतना पार्ट जो होता है ये वर्क का हो जाता। अगर ये छः डे का काम निकालते, छः डेज का, तो कितना हो जाता? Two by five into one by nine into six, तो ये दो हो गया तीन, तो इसका मतलब हो गया कि four by fifteen part of work जो है वो क्या करता है, ये जो है छः दिन में कंप्लीट कर लेता। तो अगर हम ये देखेंगे कि ए पहले से कितना काम कर चुका है, दो बाई पाँच, और बी जो है, बी के साथ ए जो काम किया है वो बाई फोर बाई फिफ्टीन हाँ पार्ट जो है काम कर, कर चुका है। तो टोटल अगर हम ये देखेंगे कि total work done by A, तो पहले नौ दिन में वो कितना करता है, तो वो करता है टू बाई फाइव, और हाँ नेक्स्ट छः दिन में ये करता है फोर बाई फिफ्टीन। तो इसका ये मतलब हो गया कि ये टोटल कितना हो गया, तो ये फिफ्टीन, सिक्स प्लस फोर, तो ये टेन बाई फिफ्टीन, मतलब है ना two by third. Two by third जो है ए नौ दिन पहले और छः दिन जो बाद में कंप्लीट करता है उसमें तो by two by third part of work कर लिया। तो इसका मतलब है कि बी जो है कैन डू कितना, अब टोटल तो होता है काम एक, उसमें से दो बाई थर्ड तो ये कर लिया, तो बी कितना किया, तो one minus two by three, इसका मतलब हो गया कितना, one by third part of work कितना दिन, सिक्स दिन में। तो क्वेश्चन में ये ना पूछ रहा था कि ए जो है लोन उस काम को कितना दिन में करेगा, तो देयरफॉर बी कैन डू कितना, फुल वर्क, फुल वर्क, तो ये कितना हो जाएगा छः इंटू तीन, तो ये कितना हो जाएगा अट्ठारह डेज, अठारह डेज। तो ये मेथड आपका वन था।
अब मेथड टू देखेंगे। तो मेथड टू में हम क्या देखेंगे कि मान लीजिए कि ए जो है two by fifth part of work जो कर रहा है वो कर रहा है नाइन डेज में। तो अगर ये टोटल वर्क का बात आता, टोटल वर्क का, तो बताइए कितना दिन में करता टोटल वर्क, तो ये हो जाता हाँ कितना, nine into five by two, मतलब पैंतालीस बाई दो दिन में, दो दिन में, ठीक है। अब और अगर ए, ए प्लस बी है ना, तो देखिए ए प्लस बी जो है, है ना, three by five part of work करता है कितना दिन, सिक्स डेज, सिक्स डेज। तो अगर ये टोटल वर्क का बात आता है ना, टोटल वर्क का, तो कितना होता, six into five into three, तो ये हो जाता ten days, ten days, ten days. तो अब क्या है कि ये, अ, ये जो है अकेले है ना, अगर हम ये, अ, सीधा ये निकालते कि ये जो है अकेले, हाँ, ए एलोन कैन डू है ना work in one day, in one day, तो ये कितना हो जाता है, two by forty five fifth part of work हो जाता है ना। उसी तरह ए प्लस बी जो है, है ना, अ, can do, can do work है ना इन वन डे, तो ये हो जाता one by tenth part of work, one by tenth तो ऑफ वर्क। तो therefore B can alone, B can alone do the work, do the work in one day. तो हम क्या करेंगे, ये दोनों, ये जो है वन बाई टेंथ पार्ट दोनों मिल के किया है, और टू बाई फोर्टी फाइव जो है पार्ट ऑफ वर्क जो है वो ये अकेले किया है। तो अगर हम ये घटाएंगे one by ten minus two by forty five है ना, तो हमको ये कितना मिल जाएगा बताइए। तो, आ, ये दोनों का जो एलसीएम लेंगे तो आ जाएगा नाइन्टी, नाइन माइनस फोर तो ये हो जाएगा five by eight, five by ninety, तो ये हो जाएगा कितना वन बाई एटीन। मतलब क्या है कि B can alone do the work है ना, बी जो है अकेला एक दिन में कितना काम कर रहा था, वन बाई एटीन। तो होल वर्क अगर करना होगा, होल वर्क है ना, अगर बी को होल वर्क करना होगा तो कितना लेगा ये, एटीन डे लेगा, एटीन डे। तो ये देखिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का ये क्या हो गया, दूसरा मेथड हो गया, ठीक है। अब हम एक तीसरा मेथड देखेंगे जो इफिशियंसी से होगा। क्या होगा, इफिशियंसी से, है ना, इफिशियंसी से। तो हम क्या जानते हैं कि टोटल वर्क जो होता है, टोटल वर्क क्या होता है, है ना, टाइम इनटू इफिशियंसी होता है। क्या होता है, टाइम इनटू इफिशियंसी। तो अभी हम ऊपर निकाले हैं, है ना, कि ए जो है, है ना, ए जो है मतलब इसी काम को अगर करना होता तो वो कितना कर पाता, है ना, एक दिन में। तो एक दिन में, है ना, वो काम कर कर पाता कितना, टू बाई फोर्टी फाइव। लेकिन वो जो है ए, है ना, टोटल वर्क कितना दिन में कर रहा है, तो forty five by two days में। कितना दिन में कर रहा है, फोर्टी फाइव बाई टू। और ए प्लस बी जो है, हम देखें कि ये टोटल वर्क कितना दिन में कर रहा था, टेन डेज में। तो अब एक बात समझिए, ये जो है, है ना, forty five by two days है और ए प्लस बी कितना है, टेन डेज है, है ना, टेन डेज में कर रहा है। तो आप क्या करिए, ये दोनों का एक एलसीएम लीजिए, है ना। तो मान लीजिए कि एलसीएम है ना, हम कुछ नियर, तो हम मान लेते हैं कि 90 यूनिट ये काम करता, ठीक है। अगर मान लीजिए 90 यूनिट काम कर रहा है तो देखिए इसका इफिशियंसी कितना हो जाएगा, 9 यूनिट हो जाएगा, चूंकि ये तो दस, दस दिन में कर रहा है, तो एक दिन में 9 यूनिट करता, और ये है कितना, 90 यूनिट काम करना है, और ये टोटल कितना है, फोर्टी फाइव बाई टू। तो इसका मतलब है कि इसको डिवाइड करेंगे क्या, 90, हाँ डिवाइडेड, तो फोर्टी फाइव इंटू टू, तो ये कितना हो जाएगा, 4 यूनिट। तो इसका मतलब है कि ये 4 यूनिट काम करेगा। तो टोटल अगर आप देखिएगा तो क्या देख लीजिए, ए जो है, है ना, 4 यूनिट काम करता है और ये 9 यूनिट काम करता है। तो अगर बी अकेला कितना यूनिट करता है ना, बी एलोन कैन डू, तो कितना हो जाएगा ये, तो नाइन माइनस फोर, तो ये 5 यूनिट हो जाएगा, ठीक है, 5 यूनिट। अगर ये 5 यूनिट है तो टोटल, टोटल, टोटल कितना यूनिट है, टोटल वर्क कितना यूनिट है, तो 90 यूनिट है, है ना। तो है ना, बी को अगर टोटल काम करना होता तो कितना लग जाता, तो टोटल वर्क है ना, अ, total work if B have to do, B has to do, then requires, then requires कितना, नाइन्टी बाई फाइव। तो इसका कितना मतलब हो गया, एटीन डेज, एटीन डेज। तो देखिए हम लोग अभी कितना मेथड देख चुके हैं, है ना, 3 मेथड देख चुके हैं। कितना मेथड देखे हैं, 3। चौथा मेथड भी देख लीजिए, है ना, इजी है। ए जो है देखिए, ए क्या कह रहा था, ए कह रहा था कि टू बाई फाइव वर्क कितना दिन में कर रहा है, 9 डेज में। कितना दिन में, 9 डेज। तो अगर 6 डेज का वर्क निकालना होगा तो 6 कैसे लाएंगे, 9 को क्या करेंगे कि 6 आ गया, बताइए। तो 9 को हम टू बाई थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो देखिए है ना, इतना आ जाएगा ना। तो टू बाई फाइव को भी टू बाई थ्री से मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो ये टोटल आपको दे देता फोर बाई फिफ्टींथ वर्क। कितना दे देता, फोर बाई फिफ्टीन। और एक बात बताइए, ए प्लस बी का हम निकाल चुके हैं, अगर ये टू बाई थ्री वर्क ये 9 डेज में पहले कंप्लीट कर लिया हुआ तो बचता कितना, तो बचता कितना, थ्री बाई फिफ्थ वर्क, ठीक है। तो ये कितना दिन में कर रहा था, छह डेज, छह डेज। हाँ, तो अगर ये छः डेज में कर रहा है तो इसको है ना, यहाँ चूंकि कितना है फोर बाई फिफ्टीन है, तो यहाँ फिफ्टीन लाने के लिए हम जो है ऊपर नीचे थ्री से मल्टीप्लाई कर देते हैं, ठीक है, तो मतलब घटाने में इजी रहेगा। तो इतना पार्ट कितना दिन में हो गया, हाँ छः डेज में, छः डेज में। तो B therefore B alone can do, can do कितना, तो देखिए यहाँ nine by fifteen part of work A plus B मिल के है, और यहाँ ए जो है अकेले कितना काम किया, फोर बाई फिफ्टींथ वर्क किया, फोर बाई फिफ्टींथ वर्क किया, तो दोनों को घटा लीजिए तो कितना हो जाएगा, nine by fifteen minus four by fifteen, आ कितना गया, हाँ कितना आ गया बताइए, फाइव बाई फिफ्टीन, कितना आ गया, फाइव बाई फिफ्टींथ वर्क, कितना दिन में, तो ये जो है वो छः दिन में, क्या है छः दिन में। तो अगर टोटल वर्क निकालना रहेगा, टोटल वर्क, तो ये कितना हो जाएगा बताइए, तो ये हो जाएगा छः है ना, इंटू कितना फिफ्टीन बाई फाइव, तो फाइव से ये थ्री, तो ये हो जाएगा एटीन डेज। तो इस तरह से हम देख सकते हैं कि देखिए टाइम एंड वर्क का ही एक क्वेश्चन था, है ना, लेकिन एक क्वेश्चन को सॉल्व करने का बहुत सारा अप्रोच हो सकता है। तो कहने का मतलब ये है कि आप जो है, है ना, किसी भी मेथड को अप्लाई करके एग्जाम में क्वेश्चन बना सकते हैं। देखिए यहाँ हम समझाएं तो इसलिए थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगा, लेकिन आप है ना इस ट्रिक को अपनाइएगा है ना, तो जल्दी से आप क्वेश्चन कर पाइएगा।